Welcome back to another video. Today we have to go out of this jail. As you progress further, the path will become more difficult. But we don't have to panic, we have to move forward. इसीलिए मुझे अच्छी तरीके से जाना होगा। इस पर जंप करा, उसके बाद इसके ऊपर भी आ चुके हैं। आगे चलते हैं, इसके ऊपर जाना होगा। ये रहा बटन, दबा दिया और आगे हम लोगों को जंप करके जाना होगा। अच्छी तरीके से चलते हैं। अब इस तरफ आ चुके हैं, इस होल के अंदर जाना होगा क्योंकि इसके बाद हम लोग जाएंगे अगले स्टेज में। Now muscles man will come in front of me and I will have to avoid him and move ahead from here. ये मेरे पीछे पड़ चुका है, आगे चलते हैं, नहीं तो ये मुझे किल कर देगा। और सामने मुझे एरो दिखाई दे रहा है, मुझे इस पाइप पर जंप करना पड़ेगा। तो हम लोग जंप करके यहाँ आ चुके हैं, आगे चलते हैं। उसके बाद देखते हैं क्या सीन होता है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है, अगर मैं नीचे गिरूंगा तो ये मसल्स मैन मुझे किल कर देगा और मैं किल होना नहीं चाहता हूँ। जंप किया, अब मुझे सामने उस होल के अंदर जाना पड़ेगा। तो अच्छी तरीके से चलते हैं, नीचे चलते हैं। नीचे आ चुके हैं, आगे चलना होगा। बहुत सही है मैन। और अब देखते हैं कि मुझे क्या करना होगा। इसके अंदर आ चुके हैं और यह पूरी तरीके से सुरंग बना हुआ है, तो मुझे अच्छी तरीके से जाना होगा। और हम लोग काफ़ी सही तरीके से आगे बढ़ पा रहे हैं। यहाँ जंप किया, उसके बाद यहाँ जंप किया, आगे चलते हैं और देखते हैं क्या सीन होता है। और सच में मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है कि आगे कितना ज़्यादा ट्रैप होगा, कितना मुश्किल होगा या फिर कितना आसान होगा। तो हम लोग यहाँ आ चुके हैं और यहाँ नीचे काफ़ी ख़तरनाक सा ट्रैप है और मुझे लावा से बचते हुए जाना पड़ेगा। गोला भी तुरंत इस तरफ गया है, इसका मतलब कुछ सेकंड तो लगेगा ही। तो यहाँ पर स्टे करते हैं, गोला फिर से आएगा और ये गोला जैसे ही गया वैसे हमें जाना पड़ेगा। यहाँ पर स्टे करते हैं, रुकना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो हम लोग रुक चुके हैं और ये गोला जैसे ही गया वैसे हमें निकलना है। और यहाँ पर एक लेडर लगा हुआ है, इसकी मदद से ऊपर चलते हैं। आ चुके हैं इसके ऊपर और ठीक मेरे सामने मसल्स मैन का गार्ड है और मुझे इस मसल मैन के गार्ड से बचना पड़ेगा। व्हील घुमाते हैं, घुमा दिया, लेकिन ये गार्ड मेरे पीछे पड़ चुका है और इससे बच पाना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, लेकिन हमें बचना तो पड़ेगा ही। स्टेयर्स की मदद से ऊपर चलेंगे तो आ चुके हैं। ओके, इसके ऊपर वो गार्ड नहीं आ सकता है, तो दिक्कत वाली सीन नहीं है। हम लोग सटीक तरीके से जंप करके यहाँ से अगले वाले स्टेज में जा पाएंगे बिना किसी दिक्कत के। इसके ऊपर चलते हैं, इसके ऊपर भी आ चुके हैं। आगे चलते हैं, उसके बाद देखते हैं कि मुझे क्या करना होगा। लीवर पुल डाउन करते हैं। ऑल राइट, लीवर को मैंने प्रेस कर दिया है और ये मुझे ऊपर लेके जा रहा है लिफ्ट। तो कुछ सेकंड वेट कर लेते हैं जब तक ये मुझे ऊपर लेके जा रहा है। तो हम लोग यहाँ आ चुके हैं और मेरे सामने वेंडिंग मशीन है, इसका यूज़ करेंगे। बटन दबा दिया। अब हमारे अंदर एक एबिलिटी आ चुका है तेज़ रनिंग का और साथ में हाईएस्ट जंप का भी, तो हमें अच्छी तरीके से जाना होगा। आगे चलते हैं, बहुत सही है मैन। और हम लोग काफ़ी सही तरीके से आगे जा पा रहे हैं।
मेरे सामने आयरन का प्लेट हो या फिर स्टोन का वॉल हो, हमें सटीक तरीके से जंप करके जाना होगा। अगर मैं किल होता हूँ तो मुझे फिर से शुरू से आना पड़ेगा और मैं ऐसा नहीं चाहता। दो प्लेट और बचा है, एक जंप और, तो हम लोग यहाँ आ चुके हैं। अब ऊपर चलते हैं। यहाँ पर एक और आयरन का लेडर है, इसका भी यूज़ करेंगे। और हम लोग इसके ऊपर भी आ चुके हैं। सामने वॉल पर एरो का सिंबल है और मुझे एरो के सिंबल को फॉलो करना होगा और इसी तरफ चलेंगे और इस तरफ मुझे जाना होगा। यहाँ पे दो होल है तो हम चलते हैं सेकेंड होल के अंदर। तो हम लोग इसके अंदर आ चुके हैं और यह एक टनल जैसा है और ये थोड़ा सा बड़ा ज़रूर है, लेकिन हमें अच्छी तरीके से जाना होगा और हम लोग काफ़ी सही तरीके से जा पा रहे हैं। आप लोग चाहो तो तब तक वीडियो को लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो ऐसे ऐसे वीडियो हर रोज़ देखने के लिए। आगे चलते हैं। ओके, अब हम लोग बाहर आ चुके हैं और यहाँ का जो एयर प्रेशर है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे अपने कैरेक्टर को स्ट्रॉन्ग बना कर लेकर जाना होगा, तभी हम लोग मसल्स मैन के प्रिजन से निकल पाएंगे, नहीं तो यहाँ से निकलना नामुमकिन की तरह है। आयरन की लेडर की मदद से ऊपर चलेंगे और हम लोग आ चुके हैं इसके ऊपर। मेरे सामने पाइप है तो हम लोग पाइप पर जंप करेंगे। काफ़ी सही तरीके से जंप किया, इसके ऊपर भी आ चुके हैं। आगे चलते हैं तो हम लोग यहाँ भी आ चुके हैं, उस पाइप पर चलेंगे, इसके ऊपर भी आ चुके हैं। आगे चलते हैं। ऑल राइट, यहाँ भी आ चुके हैं। जंप करते हैं। ओके, ऊपर आ चुके हैं। नीचे जाना होगा क्योंकि व्हील को घुमाना पड़ेगा, तो जंप करके चलते हैं सटीक तरीके से। व्हील घुमाते हैं, व्हील मैंने घुमा दिया है। यहाँ भी आ चुके हैं, सेकंड व्हील भी घुमा दिया है। अब सीधा हम लोग ऊपर जाएंगे, फटाफट चलते हैं। और मेरे सामने जो यहाँ पर आयरन का लेडर दिख रहा है, इसकी मदद से ऊपर चलेंगे। एक और एयर यहाँ पर खुला हुआ है और सामने एक व्हील है, इसे क्लोज करके उसे बंद करके अगले स्टेज में जा पाएंगे। घुमा दिया, ऊपर चलते हैं, इसके ऊपर भी आ चुके हैं। फटाफट से आगे चलते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या सीन होता है। इसके ऊपर चलेंगे, आ चुके हैं इसके ऊपर, उस तरफ चलेंगे, इसके ऊपर चलते हैं, इसके ऊपर भी जंप करके हम लोग आ चुके हैं। बहुत सही है, मैंने आगे चलते हैं, इसके अंदर आना पड़ेगा, इसके अंदर भी आ चुके हैं और हम लोग काफ़ी सही तरीके से जा रहे हैं। और यहाँ का एयर फ्लो कुछ ज़्यादा ही तेज़ है, तो मुझे अपने कैरेक्टर को अच्छी तरीके से लेकर जाना होगा। बहुत सही है मैन, फिर से जंप करेंगे और कुछ इस तरीके से हम लोगों को जाना होगा। और ये सबसे लास्ट स्टेज है, तो अच्छी तरीके से जाएंगे। ओके, यहाँ आ चुके हैं। अब फटाफट से ऊपर चलते हैं, ऊपर भी आ चुके हैं। एक हाईली जंप करना होगा और जंप होना चाहिए पूरी तरीके से सटीक। क्या मैंने पहला अटेम्प्ट फेल हो गया, बस थोड़ा सा बचा हुआ था, लेकिन इस बार हम लोग अंदर आ चुके हैं।
आगे चलेंगे, नीचे आ चुके हैं और मेरे सामने यहाँ पर सेफ है। ये मसल्स मैन का सेफ है, इसे किल करना पड़ेगा। फटाफट चलते वेपन चाहिए, क्योंकि वेपन की मदद से ही हम लोग इसे किल कर पाएंगे। ऐसे किल करना पूरी तरीके से इसे नामुमकिन है। यहाँ आ चुके हैं, ले लिया। फटाफट मैं इसे मारने की कोशिश करता हूँ और मैंने इसे डैमेज देना शुरू भी कर दिया है और इसे मैं पूरी तरीके से किल करने वाला हूँ। इसका हेल्थ मैंने आधा कर दिया है, आधा से भी डाउन कर दिया है। अब मैं इसे पूरी तरीके से निपटा दूंगा। फटाफट भागते हैं। अब ये ब्लास्ट हो भी चुका है और इस तरफ डोर ओपन हो चुका है। इस डोर की मदद से हम लोगों को यहाँ से निकलना पड़ेगा। तो हमारा कैरेक्टर यहाँ पे स्क्रॉल करेगा, स्क्रॉल नहीं बल्कि रनिंग कर रहा है और काफ़ी तेज़ तरीके से रनिंग कर रहा है। रनिंग करते करते एक हाईली जंप के साथ सीधा इस तरफ आ गया है। इस लेडर की मदद से ऊपर चलते हैं, फटाफट चलते हैं। एग्जिट डोर के अंदर चलेंगे और सामने एरो का सिंबल है, तो मुझे ऊपर जाना पड़ेगा सही तरीके से और लेजर से बचना पड़ेगा, नहीं तो मैं किल हो जाऊंगा। अच्छी तरीके से मुझे जाना होगा। ओके, दो लेजर को कंप्लीट करा, दो लेजर और बचा है, इसे भी कंप्लीट कर लेते हैं। इसे भी कंप्लीट किया, एक लेजर और बचा है सबसे लास्ट। ऑल राइट, सबसे लास्ट लेजर को भी हम लोगों ने कंप्लीट करा। इस तरफ आ चुके हैं, आगे चलते हैं। उसके बाद देखते हैं कि मुझे क्या करना होगा। जंप करते हैं, फिर से जंप करेंगे। अब हम लोग करने वाले हैं सबसे लास्ट फाइट। ये रहा मेरे सामने मसल्स मैन the robot और इसे मैं किल करूंगा। इसके चेस्ट में मेन इसका एचपी है और हमें इसे चेस्ट पे वार करना पड़ेगा, तभी ये किल होगा, नहीं तो इसे किल करना नामुमकिन हो जाएगा। इसका हेल्थ मैंने आधा से भी नीचे कर दिया है। ओके, ऐसे रनिंग करते जाएंगे, रनिंग करते जाएंगे, अब ये किल हो जाएगा। किल हो जा मैन। ओके, क्या मैन वो ब्लास्ट हुआ, मेरा कैरेक्टर भी नीचे गिर गया। और सामने व्हीकल है, लेकर निकल जाएंगे। आप लोग वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर।